नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में नवीन पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। जो चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में आप लोग इसका पीडीएफ Telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है वैश्विक संरक्षण बाघ मानक और दूसरा है मान्यता प्राप्त भारत के टाइगर रिजर्व मतलब कि बाघ अभ्यारण्य। तो देख लीजिए सबसे पहले कि भारत में कुल कितने बाघ अभ्यारण्य हैं। तो भारत में कुल आपके बावन बाघ अभ्यारण्य हैं। बावन बाघ अभ्यारण्य में से जो है चौदह बाघ अभ्यारण्यों को वैश्विक संरक्षण मानकों की मान्यता मिली है। कितने? चौदह जो बाघ अभ्यारण्य हैं उनको वैश्विक संरक्षण मानकों की मान्यता मिली है जुलाई 2021 में। ये चौदह टाइगर रिजर्व, ये चौदह बाघ अभ्यारण्य कौन कौन है इसे देख लीजिए। Orang tiger reserve, Manas tiger reserve और काजीरंगा टाइगर रिजर्व, ये तीनों कहाँ पर है? असम में है। उसके बाद है Kanha tiger reserve, Panna tiger reserve और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, ये तीनों कहाँ पर है? तो ये तीनों आपकी मध्य प्रदेश में। उसके बाद है अन्नामलाई टाइगर रिजर्व और मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, ये दोनों कहाँ पर है? ये दोनों आपके तमिलनाडु में है। पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है और वाल्मीकि टाइगर रिजर्व आपके बिहार में, बिहार के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दुधवा टाइगर रिजर्व ये उत्तर प्रदेश में है और सुंदरबन टाइगर रिजर्व जो है पश्चिम बंगाल में है। और उसके बाद है Parambikulam tiger reserve, Parambikulam tiger reserve कहाँ पर है? तो केरल में है। और बांदीपुर टाइगर रिजर्व आपके कर्नाटक में है। नेक्स्ट है कि भारत के तीन नए टाइगर रिजर्व, तो देख लीजिए आपके जो भारत का 51वां और तमिलनाडु का पांचवा टाइगर रिजर्व कौन है? तो मेगामलाई टाइगर रिजर्व है, ये कहाँ पर है? तमिलनाडु राज्य में है। उसके बाद है रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य, ये किस राज्य में है? तो राजस्थान राज्य में है। और भारत का आपके बावनवा है और राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व है। उसके बाद नेक्स्ट है तिरपनवा, तिरपनवा कौन है? तो गुरु घासी दास राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में है। नोट कर लीजिएगा, तिरपनवा कौन है? गुरु घासी दास राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 में दो भारतीय समुद्री तटों को मिला ब्लू फ्लैग प्रमाण। तो दो आपके जो भारतीय तट हैं उनका नाम क्या है जिनको ब्लू फ्लैग प्रमाण मिला है? तो पहला है कोवलम समुद्र तट, जो कोवलम समुद्र तट है किस राज्य में है? तो तमिलनाडु राज्य में। और दूसरा है ईडन समुद्र तट, ये किस राज्य में है? तो पुडुचेरी में। किस राज्य में? पुडुचेरी में है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारत में अभी तक जो है दस समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण प्रमाणन से सम्मानित किया जा चुका है। ब्लू फ्लैग प्रमाणन अंतर्राष्ट्रीय इको स्तरीय टैग है जो समुद्र तटों को स्वस्थ, सुरक्षित, सतत विकास में बढ़ावा देने का प्रयास करता है। यह प्रमाण पत्र डेनमार्क के फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन द्वारा प्रदान किया जाता है। इसका पहले बीपीएससी के द्वारा पूछा गया था कि भारत में इसका पहले कितने तट को जो है ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र दिया गया था, तो उस समय आपके आठ आंसर था। अब दो नए तट जुड़ गए, टोटल कितने हो गए? दस हो गए हैं, इसे नोट कर लीजिएगा। एक आपके तमिलनाडु का है, एक पुडुचेरी का है। कोवलम तमिलनाडु का है और ईडन जो है पुडुचेरी का है। नेक्स्ट है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से संबंधित किगाली संशोधन अगस्त 2021 में जो है भारत ने किगाली समझौते को क्या कर दिया है, मंजूरी दे दी है, नोट कीजिएगा। और उसके बाद है कि इस संशोधन के तहत जो है भारत हाइड्रोक्लोरोकार्बन एच एफ सी को चरणबद्ध तरीके से ख़त्म करेगा। कब तक करेगा? तो भारत जो है दो हज़ार सैंतालीस तक हाइड्रोक्लोरोकार्बन को 80 परसेंट तक जो है कम कर देगा। दो हज़ार सैंतालीस तक जो है 80 परसेंट तक कम कर देगा। चीन 2045 तक और अमेरिका 2034 तक जो है इस लक्ष्य को हासिल कर लेगा। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है, पूछा जाता है, नोट कीजिएगा। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध जो है ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है। उसके बाद नेक्स्ट है यूएसए एयर क्वालिटी इंडेक्स 2020 अमेरिकी पर्यावरण संरक्षण एजेंसी द्वारा जारी किया गया है और पांच प्रमुख प्रदूषकों को carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, जमीनी स्तर का ओजोन और पार्टिकुलेट मैटर पीएम 2.5 इस इंडेक्स में मानक माना गया है। और इस आधार पर जो है विश्व के विभिन्न शहरों को रैंकिंग दी गई है। तो देख लीजिए इसमें जो प्रथम स्थान किसे मिला है, तो सबसे प्रदूषित जो में पहला स्थान मिला है लाहौर को, जो कहाँ स्थित है, पाकिस्तान में स्थित है। और यहाँ पर जो है पीएम रेटिंग कितना है, तो 423 है, जबकि द्वितीय स्थान अपना भारत नई दिल्ली को मिला है। और यहाँ पर जो है पीएम रेटिंग कितना है, दो सौ उनतीस है, और जो लाहौर था 423 था, कितना था, 423 था। उसके बाद जो तृतीय स्थान है वह मिला है काठमांडू नेपाल को, यहाँ पर जो पीएम रेटिंग कितना है तो 178 है। उसके बाद नेक्स्ट है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020, वर्ल्ड एयर क्वालिटी report 2020 इसे कौन जारी करता है, तो स्विस संगठन द्वारा जो है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 जारी किया गया। और इस रिपोर्ट के अनुसार जो है दुनिया के 30 सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में 22 आपके भारत भारत के हैं।
तीस में से बाईस आपके भारत के हैं। भारत और पाकिस्तान के बाद जो है बांग्लादेश को सबसे प्रदूषित देश का दर्जा दिया गया है। और सबसे कम प्रदूषित देश कौन सा है? तो प्यूर्टो रिको है। कौन सा देश है? प्यूर्टो रिको देश है। सबसे प्रदूषित राजधानी कौन है? तो प्रथम स्थान इसमें दिल्ली को मिला है और दूसरा स्थान ढाका बांग्लादेश को। नेक्स्ट है कि सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो जो सबसे प्रदूषित शहर आपके होटन है, कहाँ के शहर है? चीन के है। और द्वितीय स्थान गाजियाबाद भारत का एक शहर है, भारत के उत्तर प्रदेश का। अगर यहाँ पर बोल दिया कि राजधानी में तो पहला दिल्ली, दूसरा ढाका, तीसरा आपके उलान बटेर है। उसके बाद है कि विश्व की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन है? तो नई दिल्ली है। और भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? भारत का शहर पूछेगा तो गाजियाबाद है। कौन सा शहर है? गाजिया। नेक्स्ट है फोर्थ वन प्लेनेट सम्मेलन जैव विविधता संरक्षण पर ध्यान देने हेतु जनवरी 2021 में जो है फ्रांस के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका आयोजन किया गया और इसमें यूएनओ एवं विश्व बैंक के सहयोग से फोर्थ वन प्लेनेट सम्मेलन का आयोजन किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? तो पृथ्वी पर जैव विविधता की सुरक्षा हेतु ध्यान केंद्रित करना इसका उद्देश्य है। और इसका थीम क्या है? तो let's act together for nature इसका थीम है। और इस सम्मेलन के प्रमुख बिंदु क्या है? तो कोविड उन्नीस महामारी में अर्थव्यवस्थाओं के लिए प्रकृति के महत्व की ओर ध्यान केंद्रित करना इसका महत्वपूर्ण बिंदु था। नेक्स्ट है कि 2021 में इस तरह का यह चौथा सम्मेलन है। पहला सम्मेलन जो है कब होता है? तो 2017 पेरिस में होता है। नोट कीजिएगा, अच्छा पॉइंट है, ठीक है। पहला कब होता है? 2017 पेरिस में होता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि वर्ष 2020-21 में रामसर स्थल में शामिल भारत की महत्वपूर्ण आर्द्र भूमियाँ कौन-कौन है? तो देख लीजिए। तो सबसे पहले आर्द्र भूमि संरक्षण हेतु वर्ष 1971 में जो है ईरान के रामसर में, ईरान के रामसर शहर में एक सम्मेलन हुआ और इसके समझौते जो है 1975 से प्रभावी होते हैं और भारत जो है इसमें उन्नीस सौ बिरासी में शामिल होता है और विश्व में चौबीस सौ से अधिक आपके रामसर स्थल हैं। सितंबर 2021 तक भारत में जो है अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों की कुल संख्या कितनी हो गई? छियालीस हो गई। पहले आपके बयालीस थे, अब नए चार आ गए, कितने हो गए टोटल आपके छियालीस हो गए। कि वर्ष 2021 में रामसर अभी समय में शामिल भारत की चार आर्द्र भूमियाँ कौन-कौन है? पहले कितना था? पहले बयालीस था, अब चार नया जुट गया, कितना हो गया? छियालीस। तो देख लीजिए, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ है? हरियाणा में है। भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी आपके हरियाणा में है। उसके बाद है बाधवाना वेटलैंड, ये कहाँ पर है? गुजरात में है। और थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? ये भी आपके गुजरात में है। तो इन चार लोकेशन को जो है रामसर साइट में शामिल किया गया है 2021 में। उसके बाद नेक्स्ट है कि वर्ष 2020 में रामसर अभी समय में शामिल भारत की पांच आर्द्र भूमियाँ कौन-कौन, उसे भी देख लीजिए।
उसमें एक आसन कंजर्वेशन रिसर्च ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। और काबरताल ये बीपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो कहाँ पर है? बिहार के बेगूसराय में है। लोनार झील महाराष्ट्र में है। और सूर सरोवर ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद है तोसो कर आर्द्रभूमि परिसर, ये कहाँ पर है? लद्दाख में। नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नोट करके लिखा गया है सबसे अधिक जो है यूनाइटेड किंगडम के 175 स्थल जो है रामसर की सूची में शामिल है। और रामसर सूची में शामिल होने वाले प्रथम स्थल कौन है? तो ऑस्ट्रेलिया का कोबोर्ग कोबोर्ग प्रायद्वीप है। नोट कीजिएगा, पहला कौन है? उन्नीस सौ चौहत्तर में शामिल हुआ था ऑस्ट्रेलिया का कोबोर्ग प्रायद्वीप। उसके बाद देखिए भारत का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि स्थल सुंदरबन वेटलैंड पश्चिम बंगाल में है। और भारत का सबसे छोटा आर्द्रभूमि कौन है? तो रेणुका वेटलैंड। कौन है? रेणुका वेटलैंड, ये कहाँ पर है? तो हिमाचल प्रदेश में है। और भारत का पहला कृत्रिम आर्द्रभूमि स्थल हरिके बैराज, भारत का पहला जो है कृत्रिम आर्द्रभूमि कौन है? तो हरिके बैराज है। नोट कर लीजिएगा। जो आपके ये है भारत का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि स्थल, इसे एक बार आप लोग गूगल जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट है कि तेंदुआ गणना रिपोर्ट 2018 21 दिसंबर 2020 को आपकी प्रकाशित होता है। ये गणना रिपोर्ट है 2018 का, लेकिन प्रकाशित कब होता है? तो 21 दिसंबर 2020 को प्रकाशित होता है। यह रिपोर्ट जो है status of leopards in India 2018 के नाम से पर्यावरण पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा प्रकाशित किया गया। और भारत में कुल कितने तेंदुआ की संख्या है? तो बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुआ की संख्या भारत में, नंबर नोट कीजिएगा। और सबसे अधिक तेंदुआ जो है किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में सबसे अधिक तेंदुआ है, कितना है? चौंतीस सौ इक्कीस है। और दूसरा कौन है? तो कर्नाटक है, यहाँ पर कितना है? तो सत्रह सौ तिरासी है। और तीसरा कौन है? महाराष्ट्र है, सोलह सौ नब्बे। चौथा आठ सौ अड़सठ तमिलनाडु में है। और पाँचवा तीन सौ सोलह उत्तर प्रदेश में। बिहार में कितना है? तो बिहार में अंठानवे है। और झारखंड में कितना है? तो छियालीस है। उसके बाद नेक्स्ट है कि 2014-18 के बीच तेंदुए की आबादी में जो है कितने परसेंट की वृद्धि हुई, नोट कीजिएगा, तो 60% की वृद्धि हो गई है। उसके बाद है कि क्षेत्र की दृष्टि से मध्य भारत एवं पूर्वी घाट में सर्वाधिक तेंदुए जो हैं देखे गए हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है मध्य भारत और पूर्वी घाट में जो है सर्वाधिक तेंदुए देखे गए हैं। कितना देखे गए हैं? तो अस्सी सौ इकहत्तर तेंदुए देखे गए हैं।
उसके बाद नेक्स्ट है मैंग्रोव वनस्पति क्षेत्र वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के आधार पर देश में कुल मैंग्रोव या कच्छ वन कितना है? तो उनचास सौ पचहत्तर किलोमीटर स्क्वायर, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? तो जीरो पॉइंट एक पाँच परसेंट है। 2017 की तुलना में जो है मैंग्रोव के क्षेत्र में कितना वृद्धि हुई है? तो चौवन किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है। नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, कितना? चौवन किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है। उसके बाद एक साइड आपके रैंक दिया गया है और एक साइड आपके राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दिया गया है, एक साइड आपके कुल मैंग्रोव का क्षेत्रफल दिया गया है। तो सबसे अधिक जो है मैंग्रोव कहाँ पर पाया जाता है? तो पश्चिम बंगाल में कितना पाया जाता है? तो इक्कीस सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर में पाया जाता है। और गुजरात में कितना क्षेत्र पाया जाता है? तो आपके ग्यारह सौ सतहत्तर किलोमीटर स्क्वायर में पाया जाता है। और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो है छः सौ सोलह किलोमीटर स्क्वायर में पाया जाता है। उसके बाद है आंध्र प्रदेश जो चौथा स्थान पर है, इसमें कितना पाया जाता है? तो 404 किलोमीटर स्क्वायर पर पाया जाता है। और महाराष्ट्र में जो है 320 किलोमीटर स्क्वायर पर पाया जाता है मैंग्रोव वन। उसके बाद नेक्स्ट है कि कुल मैंग्रोव वन में जो है पश्चिम बंगाल अकेले जो है बयालीस पॉइंट चार पाँच परसेंट हिस्सा रखता है। मैंग्रोव कवर में सबसे ज़्यादा वृद्धि किसके हुई है? कवर में ध्यान रखिएगा, वृद्धि पूछ रहा है तो सबसे अधिक जो वृद्धि किसका हुई? गुजरात की हुई है। कितना किलोमीटर वृद्धि हुई है? तो सैंतीस वर्ग किलोमीटर वृद्धि हुई है। और द्वितीय स्थान किसका है वृद्धि के मामले में? तो आपके महाराष्ट्र है। कितना वृद्धि हुई है? तो सोलह किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 पर्यावरण और वन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने 30 दिसंबर को भारत में वन क्षेत्र की स्थिति रिपोर्ट 2019 जारी की। और किस नंबर की रिपोर्ट थी? तो सोलहवीं नंबर की रिपोर्ट थी। यह रिपोर्ट जो है किसके द्वारा तैयार किया गया? तो भारत वन सर्वेक्षण के द्वारा तैयार किया गया। भारत वन सर्वेक्षण के द्वारा तैयार किया गया है। और इसमें आंकड़ा जो है किस उपग्रह से लिया गया है? तो नोट कीजिएगा, इसके लिए जो है भारतीय सुदूर संवेदी उपग्रह रिसोर्स सेट टू के प्राप्त आंकड़े का इस्तेमाल किया गया है। इसे नोट कीजिएगा, रिसोर्स सेट टू के आंकड़े का इस्तेमाल किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है कि भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा दो वर्ष के अंतराल पर जो है वन स्थिति रिपोर्ट प्रकाशित किया जाता है। पहला वन स्थिति रिपोर्ट कब प्रकाशित हुआ था? तो उन्नीस सौ सतासी में जो है पहला वन स्थिति रिपोर्ट प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट है कि मुख्य बिंदु में देख लीजिए, देश में जो है वनों एवं वृक्षों से आच्छादित कुल क्षेत्रफल कितना है? देश में जो है वनों एवं वृक्षों से आच्छादित कुल क्षेत्रफल कितना है? तो चौबीस पॉइंट पाँच छः परसेंट। एकदम डाटा याद रखिएगा करेक्ट, चौबीस पॉइंट चौबीस पॉइंट पाँच छः परसेंट। क्षेत्रफल में कितना हो जाएगा? तो आठ लाख बहत्तर सौ छिहत्तर किलोमीटर स्क्वायर हो जाएगा। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का वनावरण क्षेत्र कितना है? तो वनावरण क्षेत्र तो इक्कीस पॉइंट छः सात परसेंट है। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का वृक्षावरण क्षेत्र कितना है? तो टू पॉइंट आठ नौ परसेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि 2017 के आकलन की तुलना में देश के कुल वन और वृक्ष आच्छादन में वृद्धि कितना होती है? तो जीरो पॉइंट छः पाँच परसेंट की वृद्धि होती है। और ये पूछेगा किलोमीटर स्क्वायर में तो इक्यावन सौ अट्ठासी किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि होती है। और उसके बाद है वनावरण में कितनी वृद्धि होती है? तो उनचालीस सौ छिहत्तर किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि होती है वनावरण में। और वृक्षावरण में कितना वृद्धि होता है? तो वृक्षावरण में जो है बारह सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि होती है। और नेक्स्ट है कि देश में कुल मैंग्रोव वन कितना है? तो देश में जो कुल मैंग्रोव वन कितना है? तो उनचास सौ पचहत्तर किलोमीटर स्क्वायर है। उनचास सौ पचहत्तर किलोमीटर स्क्वायर आपके कुल आपके मैंग्रोव वन है। मैंग्रोव वन में वृद्धि कितना हुआ है? तो चौवन किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि दर्ज की गई है। उसके बाद नेक्स्ट है कि वन क्षेत्र में वृद्धि वाले शीर्ष राज्य कौन है? तो वन क्षेत्र में वृद्धि वाले जो शीर्ष राज्य हैं उसमें कर्नाटक को पहला स्थान है। और यहाँ पर कितना वन की वृद्धि होती है? तो दस सौ पच्चीस किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि होती है। और सेकेंड पर आपके आंध्र प्रदेश है, यहाँ पर नौ सौ नब्बे किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि होती है। और तेलंगाना में, सॉरी तेलंगाना नहीं केरल, केरल में कितना वृद्धि होती है? तो आपके आठ सौ तेईस किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि होती है। तो पहला, दूसरा, आपके तीसरा नोट कीजिएगा। और सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य, अब देख लीजिए सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य, तो सर्वाधिक वन जो है किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वन है, कितना है? तो सतहत्तर हज़ार चार सौ बिरासी किलोमीटर स्क्वायर पर वन है। दूसरा पर कौन है? अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर कितना है? तो छियासठ हज़ार छः सौ अट्ठासी किलोमीटर स्क्वायर पर आपके वन है। तीसरा छत्तीसगढ़, यहाँ पर कितना वन है? तो पचपन हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर स्क्वायर एरिया पर आपके वन है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले राज्य, ठीक है, जैसे कि आपके प्रति, जैसे कि कोई राज्य है, यहाँ पर इसका मान लीजिए कि कोई एक राज्य है, इसका 95 परसेंट इलाका पर वन है, तो इस हिसाब से सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले राज्य, तो सर्वाधिक वनावरण जो है किस राज्य में है? तो आपके है मिजोरम में, कितना है? तो पचासी पॉइंट चार एक परसेंट है। पचासी पॉइंट चार एक परसेंट जो इलाका है वन से ढका हुआ है मिजोरम का। उसके बाद जो अरुणाचल प्रदेश है उसका इलाका कितना ढका हुआ है वन से? तो seventy nine point six three percent आपके ढका हुआ है। मेघालय का seventy six point three three percent जो इलाका है वन से ढका हुआ है, नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अन्य तथ्य के बारे में देखिए, भारत में जो है बासठ हज़ार चार सौ छियासठ बासठ हज़ार चार सौ छियासठ किलोमीटर स्क्वायर आर्द्र भूमि क्षेत्र के जो है तीन पॉइंट आठ तीन परसेंट क्षेत्र में आपके विस्तृत है। और भारतीय राज्यों में जो है गुजरात में सर्वाधिक आर्द्र भूमियाँ किस राज्य में? भारत के जो है गुजरात राज्य में जो है सर्वाधिक आर्द्र भूमियाँ हैं। भारत के वनों का कुल कार्बन स्टॉक लगभग कितना है? तो कुल कार्बन जो स्टॉक है इकहत्तर सौ बयालीस पॉइंट छः मिलियन टन जो है अनुमानित है, जो वर्ष 2017 में बयालीस पॉइंट छः मिलियन टन से अधिक है। नेक्स्ट है कि सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला क्षेत्र कौन है? सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला क्षेत्र, तो इसमें आपके आ जाएगा लक्षद्वीप। पहला कौन आ जाएगा? लक्षद्वीप आपके केंद्र शासित प्रदेश है, ध्यान रखिएगा। अगर राज्य बोलेगा तो मिजोरम हो जाएगा, अगर सिर्फ बोलेगा कि सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला क्षेत्र कौन है तो पहला में आ जाएगा लक्षद्वीप, और दूसरा में कौन आ जाएगा? मिजोरम। दूसरा में कौन आएगा? मिजोरम। और तीसरा में कौन आ जाएगा? निकोबार। कौन आ जाएगा? निकोबार। नोट कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि वैश्विक वन संसाधन आकलन 2020, इसे देख लीजिए। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा जारी किया गया वैश्विक वन संसाधन आकलन 2020 रिपोर्ट को। इसमें जो है विश्व में कुल वन क्षेत्र कितना है तो चार पॉइंट जीरो छः बिलियन हेक्टेयर पर आपके वन वन है, जो कुल भूमि का कितना परसेंट हो जाता है तो पूरे दुनिया के 31% भूमि पर आपके वन है। नेक्स्ट है कि वैश्विक औसत जीरो पॉइंट पाँच दो हेक्टेयर प्रति व्यक्ति वन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। विश्व के कुल वन का जो है 45% उष्णकटिबंधीय वन है। जीरो से तीस डिग्री के बीच में कितना वन है? 45% आपके वन है। वर्ष 1990 से 20 के बीच 178 मिलियन हेक्टेयर वन भूमि क्षेत्रफल नष्ट हो गया है। नेक्स्ट है कि सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले शीर्ष देश कौन है? तो रसिया में जो है सर्वाधिक वन है 815 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र पर है। वैश्विक वन क्षेत्र का 20% कहाँ पर है? तो रसिया में है। ब्राज़ील में जो है कितना है? तो चार सौ छियानवे मिलियन हेक्टेयर वन है और वैश्विक वन क्षेत्र का कितना है? तो 12% है। कनाडा में 346 मिलियन हेक्टेयर पर है और वैश्विक वन क्षेत्र का 9% है। और भारत में जो है कितना वन है? तो बहत्तर पॉइंट एक मिलियन हेक्टेयर वन है और जो वैश्विक वन क्षेत्र का आपके दो परसेंट है, ठीक है। और विश्व में कौन सा स्थान भारत का है? तो दसवां स्थान है। विश्व में कौन सा स्थान है? तो दसवां स्थान है।
नोट में लिखा हुआ है कि विश्व के 14.8 मिलियन हेक्टेयर पर मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। कितने पर? 14.8 मिलियन हेक्टेयर पर आपके मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। सर्वाधिक मैंग्रोव वन जो है इंडोनेशिया में पाया जाता है। नोट कीजिएगा, वी वी आई है, जो पूरे विश्व का अकेले 19% हिस्सा रखता है। उसके बाद नेक्स्ट है बाघ गणना रिपोर्ट 2018, यह प्रकाशित कब होता है? तो प्रकाशित होता है 29 जुलाई 2019 को। भारत में बाघों की कुल संख्या कितनी है? तो उनतीस सौ सड़सठ बाघ आपके भारत में है। 2014 और 2018 के बीच बाघों की आबादी में कितनी परसेंट वृद्धि होती है? तो 33% की वृद्धि होती है। कितनी परसेंट की? 33% की वृद्धि होती है। किस राज्य में कितना बाघ बाघ है देख लीजिए। तो जो सर्वाधिक बाघ है मध्य प्रदेश में, वहाँ पर कितना बाघ है? तो 526 बाघ है। और दूसरा स्थान आपके आ जाता है कर्नाटक, यहाँ पर कितना बाघ है? 524 भाग है बाघ है। और तीसरा स्थान पर कौन आ जाता है? आपके उत्तराखंड, 442 बाघ है। और उत्तर प्रदेश में 173 बाघ है। जबकि अपना बिहार में कितना बाघ है? तो 31 बाघ है। सुंदरबन में 88 और महाराष्ट्र में जो है 312, जो चतुर्थ स्थान पर है, जो चतुर्थ स्थान पर है। पहला पर कौन था? मध्य प्रदेश, दूसरा पर कर्नाटक, तीसरा पर उत्तराखंड और चौथा में कौन है? महाराष्ट्र। नोट कर लीजिएगा, पूछा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि दुनिया का सबसे बड़ा कैमरा ट्रैप वाइल्डलिंग वाइल्डलिंग सर्वेक्षण के कारण बाघ गणना 2018 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हुआ है। मतलब सबसे अधिक जो है कैमरा ट्रैप लगाया गया था बाघों की गिनती के लिए। Jim Corbett tiger reserve Uttarakhand में है, जो देश के सबसे ज़्यादा बाघ है। कहाँ पर है? जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में जो है देश के सबसे अधिक बाघ कहाँ पर पाए जाते हैं? तो जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में जो उत्तराखंड में कितने पाए जाते हैं? तो 231। नोट कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व है भारत का सबसे पुराना टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट है कि देश के 50 बाघ अभ्यारण्य के 3 अभ्यारण्य में कोई भी बाघ नहीं बचा है। ये कौन-कौन है? तो डाम्फा अभ्यारण्य, बुक्सा अभ्यारण्य पश्चिम बंगाल, पलामू अभ्यारण्य झारखंड। भारत में कुल बाघ आबादी का जो है तिरसठ तिरसठ परसेंट टाइगर रिजर्व में रहते हैं। कहाँ पर रहते हैं? टाइगर रिजर्व में रहते हैं। और कितने हो जाता है? उनतीस सौ तेईस, उनतीस सौ तेईस आपके रहते हैं टाइगर रिजर्व में। नेक्स्ट है कि विश्व के कुल बाघ आबादी के 70% बाघों का भारत में निवास है। नोट कीजिएगा 70%। तो जितना भी आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट थे सारे पॉइंट को इस वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। आपने अगर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखा है तो आपको आगे आने वाला कोई भी एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.